मौसम मदलने पर सर्दी, खासी और गले की खराश अक्सर परेशान करने लगती है। घर में मौजुद चीजों का इस्तिमाल होता है और इसकी मदल से अब असानी से खराब गले से निजात पा सकते हैं। एंटी सेप्टिक, एंटी इंफ्लेमेंटरी और एंटी एक्सिडेंट गुन पाये जाते हैं। अब बात करते हैं काले मिर्च और शेहत के बारे में। काले मिर्च और शेहत गले की खराश और खांसी को दूर करता है। इससे कफ बनना कम होता है। काले मिर्च और शेहत के मिश्वन में एंटी बैक्टिरियल गुन पाये जाते हैं। गले के इंफेक्शन को दूर कर सर्दी और खांसी में अराम पहुंचाती है। और बात करते हैं आखरी में तुलसी और अद्रक की चाय के बारे में। सर्द्यों के मौसम में हैल्दी रहने के लिए तुलसी और अद्रक की चाय फायदे मन्द होती है। आप चार या पांच तुलसी के पत्ते ले सकते हैं। इसमें आधा इंच अद्रक का तुकड़ा डाल सकते हैं और इन दोनों चीजों को पानी में डाल कर आधा रहे जाने तक उबाले। फिर इसे चान लें इसे गुन गुना पियें आप इसमें शहद भी मिला सकते हैं लेकिन शहद को चाय के रूम टैंपरिजर आने पर ही मिलाएं अधरक और तुलसी में एंटी वाइरल और एंटी बैक्टिरियल गुन पाए जाते हैं गले की खराश को दूर करते हैं। आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं उसे लाइक और शेयर जरूर करें। कर दो सकता हैं। झाल झाल झाल